आज अपन इस वीडियो में बात करेंगे जो Rajasthan cooperative recruitment board Jaipur द्वारा हाल ही में 635 पदों के लिए विज्ञप्ति जारी की गई है, मतलब सहकारी बैंक में भर्ती आई हुई है, इनकी अपन डिटेल से बात करेंगे। ये नोटिफिकेशन 6 अक्टूबर को रिलीज हुआ था। इसमें कोऑपरेटिव बैंक मतलब अपेक्स बैंक और various district central cooperative bank, जिसे शॉर्ट में डीसीसीबी के नाम से भी जाना जाता है, इसमें यहाँ पे वैकेंसी आई हुई है। टोटल पोस्ट के बारे में बात करें तो यहाँ पे टोटल पोस्ट है 635, जिसमें सीनियर मैनेजर की है, मैनेजर की है, कंप्यूटर प्रोग्राम की है और बैंकिंग असिस्टेंट की यहाँ पे वैकेंसी है। तो इन सब की अपन डिटेल से देखेंगे कि सीनियर मैनेजर की कितनी पोस्ट है, मैनेजर की कितनी है और इनके लिए क्वालिफिकेशन क्या है, एज लिमिट क्या रखी गई है, एप्लीकेशन फीस क्या रखी गई है और एप्लीकेशन फॉर्म इसके कब से स्टार्ट हो रहे हैं, लास्ट डेट क्या है, इन सब की अपन डिटेल से बात करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो senior manager non TSP area के लिए यहाँ पे वन पोस्ट आ रखी है। फिर मैनेजर की यहाँ पे नॉन टीएसपी एरिया के लिए जो वैकेंसी आ रखी है वो देख सकते हैं, जैसे कि अपेक्स बैंक में यहाँ पे फाइव पोस्ट आ रखी है, अजमेर में थ्री पोस्ट आ रखी है, अलवर में टू पोस्ट आ रखी है, ये आप यहाँ पे देख सकते हैं। फिर जो टीएसपी एरिया के लिए मैनेजर की पोस्ट है उनके बारे में यहाँ पे है। नेक्स्ट है जो बारह में सहरिया जनजाति है उसके लिए भी यहाँ पे वैकेंसी आ रखी है। फिर computer program non TSP area के लिए कितनी वैकेंसी है, फिर banking assistant non TSP area के लिए कितनी वैकेंसी है, तो इसमें सबसे ज़्यादा वैकेंसी है। आप कैटेगरी वाइज भी देख सकते हैं कि कौन सी कैटेगरी में कितनी वैकेंसी है। तो अपेक्स बैंक में यहाँ पे टोटल बाईस पोस्ट है। आप कौन सी कैटेगरी के अंदर आते हैं तो उसके अकॉर्डिंग आप देख सकते हैं। सबसे पहले यहाँ पे है कि ईडब्ल्यूएस है, फिर जनरल कैटेगरी है, एससी और एसटी है। तो अजमेर में यहाँ पे 18 पोस्ट है, अलवर में 13 पोस्ट है, बाड़मेर में 38 पोस्ट है, भरतपुर में 24 है, भीलवाड़ा में 12 है, बीकानेर में 12 है, बूंदी में 10 है, चित्तौड़गढ़ में 23, चूरू में 9 और दौसा में यहाँ पे 7 पोस्ट आ रखी है। आप जिस डिस्ट्रिक्ट से अप्लाई करना चाहते हैं उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे आप पोस्ट देख के फॉर्म भर दीजिएगा। फिर है यहाँ पे बैंकिंग असिस्टेंट की जो टीएसपी एरिया के लिए यहाँ पे टोटल पोस्ट है 35, मतलब 35 पोस्ट आ रखी है। डूंगरपुर और बांसवाड़ा में, बांसवाड़ा में 18 और डूंगरपुर में 17 पोस्ट आ रखी है। जो बैंकिंग असिस्टेंट है इसमें जो 12 की सहरिया जनजाति है उसके लिए टोटल 11 पोस्ट आ रखी है। यहाँ पे ये नोटिफिकेशन है, इसको आप देख सकते हैं कि ऑनलाइन एप्लीकेशन आपको कैसे भरना है। और अगर फॉर्म भरने में कोई दिक्कत आ रखी है तो इसकी ऑफिशियल वेबसाइट भी यहाँ पे दे रखा है जिस पे आप अधिक जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। बात करें फॉर्म फीस की, एप्लीकेशन फ़ीस के बारे में, तो जो सामान्य वर्ग है उनकी है छः सौ रुपये और S C S T category है उनके लिए चार सौ रुपये यहाँ पे फॉर्म फीस रखी गई है। और मतलब अदरवाइज और भी कैटेगरी आती है उनके लिए भी यहाँ पे चार सौ पोस्ट रखी गई है, जबकि जनरल कैटेगरी के लिए यहाँ पे छः सौ रुपये फॉर्म फीस रखी गई है।
यहाँ पे ये सिलेबस दे रखा है, सीनियर मैनेजर और मैनेजर का सिलेबस दे रखा है, जिसमें इंग्लिश के 25 क्वेश्चन आएंगे 25 नंबर के। ये आप देख सकते हैं कौन सी पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं, उसके अकॉर्डिंग आप सिलेबस देख सकते हैं। कंप्यूटर प्रोग्राम के लिए यहाँ पे इंग्लिश के क्वेश्चन मतलब 30 आएंगे, 30 नंबर के रहेंगे। न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड के 40 क्वेश्चन 40 नंबर के रहेंगे। रीजनिंग के 40 क्वेश्चन 40 नंबर के रहेंगे। जनरल नॉलेज ऑफ Rajasthan इसके 40 क्वेश्चन 40 नंबर के। टोटल आपके पास जो टाइम ड्यूरेशन रहेगा वो 120 मिनट का रहेगा। बैंकिंग असिस्टेंट का यहाँ पे सिलेबस देख सकते हो आप, मतलब टोटल यहाँ पे 200 क्वेश्चन आएंगे और 200 नंबर के आएंगे, जिसके लिए ड्यूरेशन चाहिए वो 120 मिनट आपको मिलेगी, जिसमें इंग्लिश के क्वेश्चन 30 आएंगे, 30 नंबर के होंगे। क्वांटिटिव एप्टीट्यूड के यहाँ पे 40 क्वेश्चन 40 नंबर के रहेंगे। जनरल नॉलेज ऑफ Rajasthan मतलब Rajasthan की जीके हैं उसके 30 क्वेश्चन आएंगे और 30 नंबर के। कंप्यूटर नॉलेज 25 क्वेश्चन आएंगे 25 नंबर के। यहाँ पे आप देख सकते हैं सिलेबस डिटेल से भी आप डाउनलोड करके साइट से पढ़ सकते हो। ये सिलेबस यहाँ पे दे रखा है इसका। इस वैकेंसी के बारे में आपको अधिक जानकारी चाहिए तो ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है, यहाँ पे आप विजिट होके देख सकते हैं। और यहाँ पे हेल्पलाइन नंबर भी दे रखे हैं और ईमेल करके भी आप कुछ अधिक जानकारी चाहिए तो आप वहाँ से प्राप्त कर सकते हैं।
इसके जो एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हो रहे हैं वो 18 अक्टूबर 2023 से, लास्ट डेट है 17 नवंबर 2023 इसकी लास्ट डेट है। एग्जाम डेट अभी फिक्स नहीं की गई है, जो एग्जाम डेट फिक्स कर दी जाएगी जब भी उसके एडमिट कार्ड आएंगे तो 10 दिन पहले या 7 दिन पहले एडमिट कार्ड आ जाएंगे। जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए यहाँ पे छः सौ रुपये फॉर्म फीस रखी गई है और एससी एसटी कैटेगरी के लिए यहाँ पे चार सौ रुपये फॉर्म फीस रखी गई है। एज लिमिट के बारे में बात करें, आयु सीमा के बारे में, तो यहाँ पे मिनिमम एज मतलब कम से कम एज होनी चाहिए 18 इयर्स होनी चाहिए। मैक्सिमम मतलब अधिकतम आयु यहाँ पे 40 इयर्स होनी चाहिए। और इसमें जो जिस कैटेगरी के अंडर में आप आते हैं उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे एज रिलैक्सन मतलब आयु में छूट भी दे रखी है। वो आप इसके नोटिफिकेशन को डिटेल से पढ़ लीजिएगा, आपको पता चल जाएगा कि कितनी छूट दे रखी है।